यशो मती मैया के नंदे लाला चोटा भाई होने के नाते तुम्हारा कर्तव्या है मेरी हर आग्या का पारेंड करना होगा तुम्हें तो फिर बड़े भाई के नाते आपको भी मेरा सदेव साथ देना पड़ेगा मुझे बस आपका साथ चाहिए जिजी वो तो सदेव है किन्तु तुम करने क्या वाली हो काना सदेव मेरे साथ चालाकी करतो है न जिजी इस पार मैं काना के साथ चालाकी करूँगी क्या? यशोधा किन्तु सुद्यास्त होने में अभी बहुत समय बाकी है तब तक या अपने पुत्र को ऐसी खड़े रहने दोगी तुम? बैठो माँ, हमें खड़े रहना है थोड़ी दर बैठे दूना दाओ माँ और छोटी माँ को पता चलेगा तो और भी कड़ाई डंड दे देंगी हमें वह तब आओ, आप नेरे बारे में मत्ती बताना और मैं आपकी बारे में ना बताऊंगो नहीं काना, मैंने काया था ना मैं सभे वरूमारा साथ दूंगो पर उचित कायरमें, इसे अनुचित बात में नहीं इतना परियाप्त है बैठ सकते हो अब तुम दोनो पर दंड अभी सेस है आज इस कक्ष से तुम दोनों बाहर न निकलोगे और खाने के लिए केवल फल ही मिलेंगे मरिया ने तो बात सुनी नहीं उनने तो बस वही क्या गाना जो तुम ने किया था तुम ने भी तो उन्हें के बात नहीं सुनी थी इसी गरा आराम कर दियो आपने बड़े बाईवाला ज्यान देनो अब ये भताओं में इस बन गक्ष में करेंगे क्या हिलाने भी बार है तुम जो चाहे करो मैं तु साइन से सोंगो बोलो नासपती संत्रे की बात मानोगी कि ना मैं तो बड़ा हुखा ना नासपती को मेरी बात माननी पड़ेगी मानोगे ना नासपती यह कैसी द्वानी है ताओ उठो ना उठो कित्ता सोगे माने द्वार ने खोला क्या नहीं भुकार में लगाई ना पच्ची बिचित करसी खादी आ रही है खादो यह तो कुछ बिचित रही है जवा काना अंगेर से द्वार लग रहा है चिंता मत करो बाव है ना तुमारे साथ तो आपको भेना लग रहू है आप भी तो छोटे बालखो जाओ वो देखो अछाया जैसे कोई राक्षे शाओ उसका आकर सो बढ़ता ही जा रहा है दाओ अपने हाथ भी चला रहा है वो आया तो सच मुच बढ़ी होती जा रही है क्या होगा भे लग रहू है माना हम तो बास उस वीचे त्रे धानी के कारण फोड़े चाकित हो गए थे कौन सी धानी जिची आपको कछो सुनाई दे रहा है क्या जे धानी मुझे तो हाउ का स्वर है हाउ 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 बहुत भयानक जीव होतो है अधिक तर ऐसे स्थान पर बसतो है जहां अधिक गाउं वालों का आना जाना ना हो हाउ और तुम जैसे छोटे बालों को पर तो बहुत शेग्रे ही आक्रमन करता है ये पर यहाउ यह का स्वर आगो मैया वन से इसलिए इसलिए तुम सब को बन जाने से मना करते हैं हम हम मा है ना तुम दोनों पर बहुत अधिक प्रेम है हमें इसलिए तु हम नहीं चाहते कि कोई भी तुम्हें तनिख भी आनी पहुचाए पर तुम दोनों यदि बिना बताए चले जाओगे तो हम कर भी क्या सकते हैं हाउ का सामना करना असंभव है इसलिए तुम्हें मना करते हैं कि ताम भी देते हैं पर अंत में उमारे इच्छा नाना माया मुझे ना जानो बन मुझे भी ने जाना यह नारायन इस हाउ से हमारे बालकों की रक्छा करना श्री श्री नारायन जै श्री नारायन आज भी ना आए ना कम से कम मेरी आखी मूनने से पहले एक पार आ जाओ प्रभू अपनी दर्शन दे दो फिर मती कहना कि मरने के बाद भी बुड़िया कोस्ती रहती है नारायन मैंने तो वरिंदावन में बहुट भीतर तलदा कर सब कुछ देख लियो है कि कहां क्या है। ठेरो अच्छे से बताता हूँ इस स्थान पे गौचर भूमी और यहां पे ऐसे ऐसे सुन्दर फूलों के धेर सारे पौधे और व्रक्ष हैं जिसकी तुमने कभी कलपना भी ना करी होगी। और यह क्या है। यह जे स्थान तो बहुत ही अद्बूत है बलराम। क्योंकि यहां पर एक से बढ़कर एक स्वादिश फलों के धेर सारे व्रक्ष हैं। बाहर बालक बन की सुबा की चर्चा कर रहे थे। और काना और उसके दाव बड़ा मन लगा कर सुन रहे हैं उस चर्चा को। वन ना जाएंगे वो। अरे पर यह सुदा बाहर जाकर देखो तो सही। कितना ध्यान लगा कर सुन रहे हैं। ऐसा लग रहो है मानो। बन जाने के लिए बड़े उत्सुखू। चिंता मत कीजिये नन भया। यह सुदा ने कहाना की वो नहीं जाएंगे। तो विश्वास कीजिये नहीं जाएंगे वो वन। कहना को लेकर यह सुदा इत्ती निस्चिंत। वरंदावन सचमुच चौबत कारी है। और क्या क्या है। यहां पे। यहां पे जाने की भी तो कभी सोचना भी मती। क्यूँ। यहां हाओ है क्या। आओू। जे हाओ क्या होतो है काना। पौती भयानाग जी होते है वसंता। सदे विच्छ तुरसी चानी करतू रहतू है। और हम जैसे छोटे बाला को वह यह आक्रमन करतू है काना सुत्य के रहा है वहाद ही भयानक होतो है हूँ होता होगो पर हूँ से भी भयानक तो वह है जो वनके इस भाग में रहती है कौन जाडू वाली पूडी माई मेरे चने की पौदों को हाथ लगाने का सास कैसे किया भागों यहां से फिर से इधर दिखाई भी मती देना नहीं तो इसी जाडू से तुम्हारी पिटाई करूँगी दूश्ट उद्धर निबालक उनकी तो अलदार सुनके ही प्रांच उचा तो है काना अरे हमसे तो करे तो करे वो तो अपने भगवान से भी डाट टपट के बाद करती है किसीने मना करी है कोई पहरो लगो है आपको आना है तो आजो जितनी इच्छा है खालो अप पर इन दूश्ट उदंडी बालकों को मती बेजा करो ये बीना बुछे मेरे चने खा लेते हैं क्या उनकी मईया सीश्टी है मेरे पोधो को या उनके बाबा बीजवो के गय है मैं अपने रक्त स्वेश से सीश्टी हो इन पोधो को ताकि आपको इनका प्रशाद चढ़ा सको देखो श्री नाराय अब मैं जाब करने बैठ रही हूँ जब तक मेरी अस्तियों में तनिक भी बल है मेरी भक्ती और मेरे प्रशाद का आनन ले लो जितना आनन ले सकते हो आप बरसों से मेरा चढ़ाया हुआ प्रशाद आप खारे हो न आनन तो खुब आये होगो पर फिर भी प्रभू आप दर्शन देने क्यों नहीं आए क्यों श्री नाराय इन इस बुढिया के द्वार आ जाओगे तो के आपके चटन खिस जाएंगे वरना आपको तो इस बुढिया को सतानों है मैंने तो देवी सुने वो बुढिया माई हर समय अपने घर के द्वार पे ही बेटी रहती है उसका कारण है ना बसंता उसको बिश्वाश है कि भगवान श्री नारायन आएंगे और शाक्षा तो उसके चने खा कर जाएंगे अब तो जाना ही होगा बूल के बुस बोली माई के निकट मती जाना क्योंकि श्री नारायन की अतित्पयों से फुटी आकना स्वा तो है समझे गूर क्या रही हो चलो भागो यहां से गूर तो ऐसी रही हो जैसे पहले कभी किसी बुढ़िया को अपने भगवान की प्रतिक्षा करते हो कभी देखा ना हो ओ बुढ़िया रहने तो स्लक्षना नारायन की आस में इंका मानसिक संतुलन बिगड को है सुन लिया प्रभू मैं आपकी भक्त हूँ लोग मुझे विक्षिप्त और बावली समझते हैं कम से कम एक बार बावली समझ करें मुझे अपने दर्शन दे दो प्रभू कम सब कम एक बार बावली समझ करें मुझे अपने दर्शन दे दो प्रभू काना कहां जा रहो है किसने बुला है कि तुम्हे माया बुला रही है दाओ पर छोटी मा तो घर के भीतर है बस बहुत होगा उखेल अब सब खाने के लिए आ जाओ ना रायन, ना रायन, ना रायन, ना रायन क्या सोच रहो है आना और सुनो, किसी ने एक त्रिंट भी धाली में अनका छोड़ा ना तो देख लेओ फैर, सब को तीखी मिर्चे खिलाओंगी आप आ क्यों नहीं रहे हैं इतनी स्वादिस्ट है मेरे चने दूर दूर से बालक आते हैं इने खाने दोड़े-दोड़े बस, एक आपको ही समस्या है यहां आने में लल्ला, आरम खा अभी पेट भर के खा लिया तो बूर्डी मैया के हरे चने तैसे खा पाऊंगा मैं तुम लोग खाओ, मैं तुम सब के लिए जाच लेके आती हूँ हमारा हलवा समाप्त होने वाला है और तुम लोग भी आरम भी नहीं क्या का ना चिंता मती करो दाओ, आप अगला धिवाला खाँगे उसके पहले ही मैं पूरा का पूरा समाप्त कर दूंगो अरे वाँ, तुम सब ने तु अपना हलवा समाप्त कर लियो चलो, आजो अब छाच लो अरे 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 भीड मत लगाओ, तप को मिलेगा काना का गाओ बल्राम, तेरा भाई काना कहा है? अबे तो यहीं था मैया, सबसे पहले अपना बोजन समख प्याता उसने हादोने बाहर गया होगो काना, कहां चला गया? काना, पोरा काना काना, रोक हाओ वाला उपाई भी असा पल रहो हो जिटजी यह शोना मैया, यह तो हाओ की तो नहीं है मैया ने सची कही थी मैंने बहुत सारे हाओ है आपके लीला आप ही समझ सकते हैं प्रभू जो अंतर्यामी है, सर्वग्यानी है वो अपने मैया के कालपनिक हाओ से भयवीत हो रहे हैं मुझे मैया की बात बाहनने चाहिए थी क्या तो आगुम है पर वन में और भी करनात चानों चाहिए मुझे हे नारायन, तनिक भी दयाना आती आपको क्यों इतने कठोर, इतने निस्टूर हो गए हो आप अब दे दूना दर्सन इस बुढ़िया को अब आप भी जाओ प्रभू मरने से पहले एक बार इस बुढ़िया को अपना मुक दिखा दो प्रभू खृपा कर दो काना यह सुदा क्या होगो कानहा फिर से बन की और भाग गो है पर तुम्हें तो पूरा विश्वास था ना क्यों बनना जाए हूँ तेखो जी ताना बाद में दे ले ले ना अभी साथ चल के डूलो उसको कानहा नारायन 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 juga प्रतुक्षा प्रतिक्षा धर्शन देदो नारायन नारायन कानहा कानहा आँ आँ नारायन क्यों इत्नी प्रतिक्ष्य करारे अप्रभू आजा प्रभू, दर्शन देदो प्रभू उदंडी, ये क्या कर रहे हो तू? चाने कागाँ मैया? तूने आनुमती लेनी की भी आवश्यक्ता ना समझी? आपने तो कही थी वैया, आके जित्ती इच्छा हो, चाने खालो, इसलिए खार हो बावला हो गया क्या? मैंने कब कही तुस्से? आपने तो ये भी कही थी कि दूर दूर से सब बालक दोड़े चले आते हैं चाने खाने, एक मैं ही ना आतो? दूर दूर से बालक आते हैं इन्हें खाने दोड़े दोड़े, बस एक आपको ही समस्या है यहाँ आने में प्रळूच्छा दूर न सकते हुए लासन दूर विडून खानी बालक दूरो से सुटेसि बालक दो होchar